Welcome to SGR Education. इस ऑल टीचिंग सीरीज़ के अंदर ये पांचवी वीडियो है। इससे पहले मैं 4 थ्योरीज डाल चुका हूँ और एक और आएगी कल सुबह 10 बजे, तो ये 6 वीडियोस हो जाएंगी। इसके बाद शायद मैं 2 और बना सकता हूँ। मैं इसकी एक सेपरेट प्लेलिस्ट तैयार कर दी है जिससे कि आप लोग पेपर से पहले इसे ज़रूर रिवाइज़ करिएगा और शेयर करिएगा। behaviourism learning theory क्या होती है बात करेंगे आज की वीडियो में। तो देखिए, आप मुझसे कॉमर्स और पेपर 1 Unacademy पे पढ़ सकते हैं और कॉमर्स और पेपर 1 जो है इसके नए कोर्सेज शुरू हुए हैं 1 सितंबर से ही अगले अटेम्प्ट के लिए। तो यहाँ पे अगर आप कंप्लीट कोर्सेज में एनरोल करते हैं तो इस कोड के साथ करिएगा SGRYT code, जिससे कि आपको डिस्काउंट मिलेगा 10% का। और ये पर्टिकुलर जो प्लस कोर्सेज हैं बहुत बेनिफिशियल होंगे आपके लिए, क्योंकि अगर आप 6 महीने के सब्सक्रिप्शन को लेते हैं तो बहुत अच्छे से कवर कर पाएंगे आप कॉमर्स के पूरे कोर्सेज जो हम लेके आए हैं और पेपर 1 के पूरे कोर्सेज और UGC net के लिए जो आपकी टेस्ट सीरीज़ है, एक्स्ट्रा चीज़ें हैं, वो सब आपको यहाँ मिल जाएंगी। और आप फ्री क्लास भी ज्वाइन कर सकते हैं जो कि रात को रोज़ 10 बजे होती है, जिसमें कि हम पेपर 1 की रिविजन कर रहे हैं। behaviourism learning theory क्या है? देखिए, ये एक बेस्ड है आइडिया पे कि एक स्टूडेंट कैसे बिहेव करता है। मतलब behaviourism पूरा इस बात पे बेस्ड था कि आप ऑब्जेक्टिवली कैसे किसी के एक्शंस को ऑब्जर्व करते हैं और वो एक्शंस जो हम ऑब्जर्व करते हैं वही बिहेवियर होता है। तो ये इस आइडिया पे बेस है कि एक स्टूडेंट कैसे बिहेव करता है, अपनी इंटरेक्शन जो उसकी अपने आसपास के माहौल या इन्वायरमेंट के साथ इंटरेक्शन होती है। तो ये सजेस्ट करती है थ्योरी कि बिहेवियर्स ना हमेशा इन्फ्लुएंस्ड होते हैं और वो हमेशा सीखे जाते हैं एक्सटर्नल फोर्सेस से। जैसे लेव विगोस्की का कहना था सोशल कंस्ट्रक्टिविज्म के अंदर, और किस तरीके से हम हमारे जो आसपास सोशल एलिमेंट्स होते हैं, हमारे आसपास जो इन्वायरमेंट होता है उससे हम सीखते हैं। तो ये भी बात वही है कि कैसे बिहेवियर इन्फ्लुएंस होता है और हम सीखते हैं एक्सटर्नल फोर्सेस से, ये इंटरनल फोर्सेस से, इंटरनल फैक्टर्स से नहीं आता है। और साइकोलॉजिस्ट जो है कहीं ना कहीं they have been developing the idea of behaviourism 19th century से इसकी शुरुआत होती है और ये मेंटलिज्म के खिलाफ आता है। जो मैंने एक और वीडियो है behaviourism के ऊपर चैनल पे देखना, मैं उसको आई बटन में या फिर जो है नीचे लिंक में कमेंट में डाल दूंगा डिस्क्रिप्शन में। मैंने उसमें आपको बता रखा है कि behaviourism एक ऑब्जेक्टिव बेस्ड थ्योरी है, मतलब कि क्वांटिफाइबल होता है, और मेंटलिज्म सब्जेक्टिव होता है जो इससे पहले था। फिर उसके बाद ह्यूमनिज्म आ गया। तो जो 19th century से behaviourism का आइडिया सामने आता है, तो ये एक ऐसी लर्निंग थ्योरी है जो साइकोलॉजी में कि कैसे ऑब्जर्व कर सकते हैं हम चीज़ों को और कैसे क्वांटिफाई कर सकते हैं। इसलिए behaviourism को क्वालिटेटिव कभी मत बोला करो, सब्जेक्टिव कभी मत बोला करो, ऑब्जेक्टिव और क्वांटिफाइबल तरीका है ये। और पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट एक पॉपुलर एलिमेंट है behaviourism का। जैसे मैंने अभी एक क्लास ली थी आपकी behaviourism पे, फ्री क्लास Unacademy पे, मैं उसका लिंक डाल दूंगा कम्युनिटी टैब में, आप जाके देखना। मैंने आपको रेडिकल behaviourism भी बताया था, कैटेगोरिकल भी बताया था, और मैंने उसमें आपको बताया था कि कैसे जो प्रोपोनेंट्स हैं behaviourism के, क्लासिकल कंडीशनिंग और ऑपरेंट कंडीशनिंग दोनों डिफरेंटली कैसे काम करते हैं, हम कैसे क्लासिकल में एग्जांपल लेते हैं पावलोव का, कैसे लिटिल एल्बर्ट वाला एग्जांपल लेते हैं, और फिर ऑपरेंट में हम स्किनर का एग्जांपल लेते हैं जिसमें हम पॉजिटिव नेगेटिव रीइंफोर्समेंट्स की बात करते हैं, पनिशमेंट की बात करते हैं। तो ये दो आइडियाज़ पे बेस वो क्लास थी जिसमें पूरी हिस्ट्री भी बताई थी मैंने आपको behaviourism की। तो किस तरीके से जो पावलोव के डॉग का एक्सपेरिमेंट है वो क्लासिकल कंडीशनिंग में प्रूव करता है कि बिहेवियर्स डायरेक्टली मोटिवेटेड होते हैं, जो रिवॉर्ड उसके साथ जोड़ा जा सकता है। और फिर कैसे आप एक स्टिमुली जो कि बिल्कुल एक रिस्पॉन्स से रिलेटेड नहीं थी लेकिन आप उसको कैसे आप जो है जोड़ देते हैं। तो पावलोव वाले केस में बेल बिल्कुल रिलेटेड नहीं थी फूड से, लेकिन उसको जोड़ दिया जाता है और सिर्फ वो बेल से ही जो डॉग्स हैं वो रिएक्ट करने लगते हैं, सेलिब्रेट करने लगते हैं। तो टीचर्स इन क्लासरूम behaviourism की अप्रोच को, behaviourism लर्निंग थ्योरी की बात कर रहे हैं ना हम, तो टीचर कैसे यूज़ करेगा उसे क्लासरूम में, तो वो पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट का इस्तेमाल करते हैं। स्टूडेंट्स को जब वो कुछ अच्छा करते हैं तो उनको सराहते हैं, कुछ अगर गलत करते हैं तो उनको वहाँ पे जो है रोका जाता है। तो इसीलिए जो है स्टूडेंट्स जो रिसीव करते हैं पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट, ये लाइकली होता है कि वो इस बिहेवियर को और ज़्यादा जो है रिपीट करेंगे क्योंकि उनको रिवॉर्ड मिला है इससे। और इसी तरीके से behaviourism की इस थ्योरी का लर्निंग थ्योरी के तौर पे टीचर्स इस्तेमाल करते हैं। कई लोगों को ना ये जो क्लास के टाइटल्स हैं वो देख के लग रहा होगा कि ये पर्टिकुलर थ्योरीज या नाम तो हमको आते हैं, नहीं, ये थ्योरीज लर्निंग के कॉन्टेक्स्ट में बता रहा हूँ मैं आपको कि टीचर्स, आप हर वीडियो में देखना उसमें मैंने बात की है कि टीचर कैसे इस कॉन्टेक्स्ट का इस्तेमाल करेंगे। तो अगर मुझे behaviourism को क्लास में यूज़ करना है तो मुझे behaviourism के बारे में पता होना चाहिए, लेकिन मुझे ये भी पता होना चाहिए कि behaviourism को मुझे पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट के बेसिस पे क्लास में यूज़ करना है कि कोई स्टूडेंट अच्छा करे तो उसको और प्रोत्साहित करना है ताकि वो और अच्छा करे। तो इस तरीके से टीचर इसको इस्तेमाल करते हैं behaviourism की थ्योरी को लर्निंग को जो है ज़्यादा बेहतर बनाने के लिए बच्चों की थ्रू पॉजिटिव रीइंफोर्समेंट। और समटाइम्स जो है वो पनिशमेंट या नेगेटिव रीइंफोर्समेंट का भी इस्तेमाल होता है, जो हमारे टाइम पे स्कूल में कुछ ज़्यादा होता था। आप टेलीग्राम पे जाके फाइल सेक्शन में ये सारी PDF जो है वो डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें मैंने सभी मेरी फ्री क्लासेस और प्लस क्लासेस, पेड क्लासेस के लिंक डाल रखे हैं, जिससे कि आपको एक ही जगह Unacademy की सभी फ्री क्लासेस भी मिल जाएंगी। ये आप देख लेना। और शुक्रिया, thank you so much.